सात स्टेप बताने वाला हूँ। पहले आपको ये दो मतलब चीज़ें डाउनलोड करनी है, मतलब ज़ाहिर सी बात आपके पास pi network तो होगा ही पहले से। दूसरी ये पाई ब्राउज़र आपको लाजमी डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे सात स्टेप जो है, यहाँ पे आप माई नेट में जाएंगे, Mainnet में जाएंगे तो यहाँ पे आपको अनवेरीफाइड बैलेंस होगा और ट्रांसफर बैलेंस होगा और Migrated to Mainnet होगा। तो पहला जो आप देख सकते हैं यहाँ पे अनवेरीफाइड बैलेंस, तो यहाँ पे वो बैलेंस है जो आपके रिफरल से आया होगा। तो अभी तक ये आपको नहीं मिलेगा, ऑलमोस्ट वो आपको बाद में मिलेगा जो स्टेप्स करने के बाद। तो पहले आपको ये दूसरा स्टेप जो है, ये जो आपने माइनिंग की है वही बैलेंस है वो आपको यहाँ पे मिलेगा जब आप वेरीफाई कर लेंगे एक बार के एफ सी आइडेंटिफिकेशन। तो सिंपली आपको यहाँ पे माइनेट पे जो है क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे पहला तो डाउनलोड पाई ब्राउज़र मैंने पहले से कर लिया है तो कंप्लीटेड हो चुका है। आप भी यहाँ पे सिंपली क्लिक करके पाई ब्राउज़र जो है वो आप गूगल प्ले से डाउनलोड कर सकते हैं। सेकंड स्टेप आपको यहाँ पे क्रिएट करना है पाई वॉलेट। सिंपली आपको पाई वॉलेट पे क्लिक करने के बाद sign in to Pi browser पे क्लिक कर लेना है और आपको ये रीडायरेक्ट करेगा आपकी पाई ब्राउज़र की एप्लीकेशन में। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको तीन चार स्टेप आएंगे। तो आप ये बीच में जो स्टेप देख रहे हैं वॉलेट डॉट पाई, सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको सिंपली जनरेट न्यू वॉलेट पे प्रेस कर लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कुछ पासवर्ड या कुछ पास फ्रेज आएगा, वो पास फ्रेज को आपको सिंपली कॉपी कर लेना है और कहीं पे पेस्ट करके रख लेना है, यहाँ तो स्क्रीनशॉट भी निकाल लेना है। तो यहाँ पे पास फ्रेज जो भी आएगा वो बहुत ही ख्याल से आपको रखना है और सीक्रेटली रखना है कि किसी को पता नहीं चले। अगर आप ये लूज़ करेंगे तो आपको बिल्कुल पाए नहीं मिलेंगे, आप लूज़ कर लेंगे, आपकी जो पाए है वो आपकी लॉस्ट हो जाएंगी। तो यहाँ पे आपको सिंपली फिंगरप्रिंट्स लाजमी यूज़ करना है आपका, और फिंगरप्रिंट आपको सिंपली आपके पास मोबाइल है तो उसमें यूज़ कर लें। उसके बाद एक बार फिर से आपको यहाँ पे ब्लॉकचेन की जो भी की आएगी वो सिंपली आपको कॉपी करके रख लेनी है। अच्छा, उसके बाद आपको यहाँ पे सर्चेबल बाय यूज़र नेम पे सिंपली कंटिन्यू कर लेना है। जैसे ही आप इसको क्लियर करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके टेस्ट जो है वो हो चुकी है। यहाँ पे माइग्रेशन में दिखा रहा है, अभी कुछ भी नहीं दिखा रहा है। यहाँ पे आप यहाँ पे जाएंगे जब पाइनेंट पे, यहाँ पे आपका जो भी बैलेंस होगा वो यहाँ पे शो होगा। तो अब आपको सिंपली बैक पे कर लेना है। बैक पे जाने के बाद आपकी वापस pi network की एप्लीकेशन पे आपको चले जाना है। आप देख सकते हैं क्रिएट ए पाई वॉलेट ये कंप्लीट हो चुका है। अब आपको सिंपली पाई को आपको कंफर्म करना होगा, कंफर्म नहीं हुआ है सिंपली आपको क्लिक कर लेना है एक बार, और यहाँ पे आपका जो पास फ्रेज है वो आपको सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर लेना है। तो सिंपली आपको पास फ्रेज यहाँ पे रख लेना है, जो भी पास फ्रेज है वो किसी भी अदर पेज पे आपको बिल्कुल नहीं करना है, यहाँ पे सिंपली करके आपको कंफर्म कर लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एनेबल फिंगर, तो अब आपको फिंगर जो है वो आपको सिंपली यहाँ पे कंफर्म कर लेना है, फिंगर लगा लेना है। सिंपली कंफर्म पे क्लिक करके फिंगरप्रिंट पे क्लिक करके, तो यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेसफुली एनेबल फिंगरप्रिंट ऑथेंटिकेशन। सो यहाँ पे वो है वो क्लियर हो चुका है। आपके सामने तीन स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं। तो यहाँ पे चौथा स्टेप आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा यहाँ पे फिफ्टी परसेंट और यहाँ पे आपको आई मीन फिफ्टी और यहाँ पे सिक्स मंथ के लिए आप, मतलब आपकी जो भी अर्निंग आप सिक्स मंथ के लिए आपने लॉक कर लिया, अब आप निकाल नहीं सकते सिक्स मंथ तक। तो ये आपको मिनिमम मैं आपको सजेस्ट करूँगा। तो आपको सिंपली यहाँ पे कमेंट पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप पढ़ भी सकते हैं क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। तो इस ड्यूरेशन तक आपको कमेंट लॉकअप कर लेना है यहाँ पे। तो आपने लॉकअप कर लिया है, सेटिंग अपडेटेड हो चुकी है। अब आप जब बैक जाएंगे आप देख सकते हैं ये भी आपका स्टेप कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे आपकी नेक्स्ट जो है आपको KYC एप्लीकेशन है वो आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। ये एप्लीकेशन उसके पास सिक्स जो है वो आपको वेट करना पड़ेगा इस रिजल्ट के लिए, उसके पास सेवन्थ है, उसके एट है। तो हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं नंबर फाइव।
आप देख सकते हैं मैंने ये जो एप्लीकेशन जो KYC जो है वो मैंने अभी अभी जो कंप्लीट कर ली। अब आपको जो वेट करना होगा इस रिज़ल्ट के बाद, वेट करने के बाद आपके जो लास्ट जो ऑप्शन है ना, जो स्टेप वो आप कर सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं वेट फॉर KYC result, ये अभी तक रिज़ल्ट नहीं आई है। मैं आपको वो रिज़ल्ट दिखा सकता हूँ क्योंकि वो अभी प्रोग्रेस में है। तो जब आप एप्लीकेशन में जाएंगे तो आप रिज़ल्ट देख सकते हैं कि KYC की रिज़ल्ट हम कैसे चेक करें। ये सिंपली के वाई सी डॉट पाई पे क्लिक करना है लास्ट में, और यहाँ पर आपको दिख जाएगा KYC की रिज़ल्ट। यहाँ पे भी, वहाँ पे भी आप देख सकते हैं और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं सकते हैं रिव्यू इन प्रोसेस। तो ये रिज़ल्ट अभी तक यहाँ पे ये डिपेंड करता है वैलिडेटर्स मेरे एरिया में, जब ये आएगी उसके बाद वो दो स्टेप जो मैंने आपको बताए थे, ये दो स्टेप उसके बाद ये होंगे। तो जैसे ये दो होंगे मैं आपको ये भी आपको बता दूंगा।